Welcome friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे university department of computer application की। University department of computer application के प्रोस्पेक्टस की बात करेंगे तो आज के इस वीडियो में हम लोग MCA की फुल डिटेल को देखेंगे। वैसे कैंडिडेट जो MCA करना चाहते हैं एक अच्छी यूनिवर्सिटी से, तो उनके लिए आज का ये वीडियो हेल्पफुल है। इस वीडियो में हम फुल डिस्क्राइब करेंगे कि क्या कुछ एलिजिबिलिटी है, कितनी फ़ीस होती है, कब इसके फॉर्म आते हैं और क्या कुछ भी जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे सभी कुछ आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। vinoba bhave university हज़ारीबाग के तरफ से ये प्रोस्पेक्ट जो है वो जारी किया गया है। तो आज का जो ये वीडियो है वो vinoba bhave university हज़ारीबाग के university department of computer application की तरफ से निकाला गया प्रोस्पेक्ट के ऊपर है। तो पूरे प्रोस्पेक्ट को अच्छे से देखेंगे कि क्या कुछ दिया गया है। ये जो प्रोस्पेक्ट है देखिए, MCA प्रोग्राम दो हज़ार बीस बाईस बीस बाईस सेशन के लिए इसमें है। इसमें जो है B S B C A plus M C A program जो है दो हज़ार बीस से पच्चीस, उसका भी डिस्कशन इसमें करेंगे आज के इस वीडियो में। MCA प्रोग्राम का तो करेंगे ही, साथ में BCA का जो इंटीग्रेटेड कोर्स है B C A plus M C A, उसकी भी डिस्कस आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे। ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा क्योंकि वैसे कैंडिडेट जो BCA या फिर इंटीग्रेटेड कोर्स करना चाहते हैं B C A plus M C A, इन्होंने अपने ट्वेल्थ जो है वो कंप्लीट कर लिया है और आगे की पढ़ाई कंप्यूटर एप्लीकेशन में करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है। देखिए फ्रेंड्स, क्या कुछ दिया गया है। ये vinoba bhave university हज़ारीबाग के तरफ से है। नीचे आते हैं तो our university university के बारे में दिया गया है। इसको आप रीड करना चाहते हो तो रीड कर सकते हो। इसको वीडियो को रोककर मिशन एंड ऑब्जेक्शंस है, ऑब्जेक्टिव्स है, ये सभी दिया गया है। प्रोग्राम की अगर हम लोग बात करें कि प्रोग्राम्स, तो यहाँ कोर्स है और ड्यूरेशन है, इनटेक कितने जो है इनटेक लिए जाते हैं। ये MCA में दो ईयर का कोर्स होता है MCA, जिसमें सिक्सटी जो है इनटेक लिया गया है। इंटीग्रेटेड MCA, integrated MCA मतलब क्या है कि BCA प्लस MCA दोनों को एक साथ आप कर सकते हैं।
B C A plus M C A ये कितने साल का होगा? टोटल फाइव ईयर का होता है। इसमें भी सिक्सटी लिया गया था। ये बीस से पच्चीस सेशन के लिए था। अब डिस्क्रिप्शन में देखेंगे कि इससे एक आइडिया आपको मिल जाता है फ्रेंड्स कि आप अगर आगे करना चाहते हो तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि हाँ क्या कुछ फीस लगते हैं, कैसे कुछ होते हैं, कितनी सारी सीट होती हैं, कितने साल के होते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो से मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में MCA है, ये जो कोर्स है ये दिया गया है train graduate in engineering, science, commerce with mathematics as one of the subject in development and use of software for different application. The major thrust in is on giving the students a sound background in programming, computing, business function, mathematics relevant to information technology. वहीं पर इंटीग्रेटेड की बात करें तो the primary objective of the course is to initiate young minds into the world of computer application and provide them with a solid grounding in the domain of software. ये कुछ डिस्क्रिप्शन में दिया गया है कि जो भी है the course structure and involves all, ये आपका है, ये देख लोगे। ये नेक्स्ट आपकी एलिजिबिलिटी इम्पॉर्टेंट होती है तो हम एलिजिबिलिटी को देख लेते हैं और साथ ही साथ एडमिशन प्रोसीड्यूर भी देखेंगे कि कैसे एडमिशन होता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर देखेंगे तो MCA के लिए पास और appearing in B C A. M C A अगर आप करना चाहते हैं तो आप या तो BCA पास होने चाहिए या फिर MCA मतलब BCA पास होना चाहिए या फिर BCA में आप अपीयरिंग होना चाहिए या फिर बीएससी IT से होना चाहिए। और साथ ही any graduate with aggregate fifty percent, कोई भी ग्रेजुएट होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए। बट एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर है कि अगर आप किसी भी ग्रेजुएट है तो आपका एक सब्जेक्ट जो है वो ट्वेल्थ में मैथ्स होना चाहिए, ट्वेल्थ में भी साथ ही साथ ग्रेजुएशन में भी होना चाहिए। B C A and integrated M C A में मतलब BCA प्लस MCA जो पाँच साल का है उसके लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए। साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स किसी में भी हो सकते हैं फोर्टी फाइव परसेंट के साथ में, जिसमें आपका मैथमेटिक्स होना ज़रूरी है, बिजनेस मैथमेटिक्स हो सकता है, कंप्यूटर साइंस हो सकता है, I P हो सकता है, एक सब्जेक्ट के तौर पर ये कुछ भी होना चाहिए।
नोट में आपका क्या दिया गया है फ्रेंड्स, नोट है final year students in respective qualifying examination awaiting result can also apply, मतलब अपीयरिंग जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं जो फाइनल ईयर में है और रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। Final year student who have not received the original certificate, वैसे स्टूडेंट जो कि अभी तक ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं मिला है यूनिवर्सिटी से, their admission will be क्या लिखा हो गया है, confirmed subject to their passing the qualifying examination and obtaining minimum required marks mentioned above. The registration of the applicant not meeting the eligibility criteria will be cancelled. In such cases fee will be forfeit. मतलब कि आपको अगर आप वैसे जो कि आपको उसकी ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं मिला है तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हो, लेकिन आपको उसमें परसेंटेज फुलफिल करना। एडमिशन प्रोसीड्यूर की बात करें तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दो दिया गया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट जो है W W W dot V B U M C A dot in या फिर W W W dot V B U dot A C dot in पर जा कर के आप कर सकते हैं। और ऑफलाइन की अगर बात करें तो एप्लीकेशन फॉर्म में भी obtain from the department, department से आप जा कर के MCA डिपार्टमेंट से ले सकते हैं। पाँच सौ रुपया जो है आपका for the course B C A integrated B C A and R S one thousand, मतलब BCA के लिए पाँच सौ रुपये और B C A plus M C A के लिए आपको एक हज़ार रुपये देना होगा। For the course M C A in the demand draft, मतलब कि BCA या फिर इंटीग्रेटेड कोर्स करना है फाइव हंड्रेड देना होगा उसके लिए, और MCA करना है अगर आपको तो आपको वन थाउजेंड रुपीज़ देना होगा। चालान जमा करके उसके बाद आप ले सकते हैं ऑफलाइन। एप्लीकेशन फॉर्म में भी downloaded from the website, आप वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और BCA integrated course for इतना ये कुछ रजिस्ट्रार के नाम पे आपको भेजना है, ये डिटेल्स है, ये दिया गया है। नोट में क्या गया, कहा गया है देख लेते हैं। Filled in application form must be submitted with the following self attested document, photocopy के साथ में ये डॉक्यूमेंट्स चाहिए होगा। Marks statement of the qualifying examination, appearing certificate, या तो अपीयरिंग है या फिर क्वालिफाइंग है उसका सर्टिफिकेट चाहिए। मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट चाहिए as proof of age, age के प्रूफ के लिए। Character certificate, category certificate if applicable, अगर आपने डाला है वैसे कोई कैटेगरी के लिए तो आपको चाहिए। सिलेक्शन प्रोसीड्यूर क्या है कि कैसे सिलेक्शन होता है, तो student will be selected through academic performance of their previous classes and interview.
Online और offline following by counselling conducted by the university. University के द्वारा जो काउंसलिंग होता है, इंटरव्यू होता है या प्रीवियस क्लासेस जो है उसके हिसाब से लिया जाता है। फी स्ट्रक्चर की बात करें अगर हम लोग तो इन आर एस रुपीज़ में आपका फी स्ट्रक्चर अगर देखते हैं तो BCA और M B C A integrated M C A fee particulars जो है सेमेस्टर फ़ी है पंद्रह हज़ार पर सेमेस्टर आपका ले रहा है। यहाँ पर MCA की बात करें तो अट्ठाईस हज़ार जो है ये आपका सेमेस्टर फ़ी है। Above indicated fee structure is क्या लिखा हुआ है कि excluding university examination fee, registration fee, caution money may be received. वहीं पर ये फ्रेंड्स आपका है एप्लीकेशन फॉर्म MCA का है। आप देखिए डाउनलोड करना चाहते हैं जब इसकी फॉर्म फिल करने के। अभी तो फ़िलहाल पिछले ही वीडियो में मैंने दिया कि BCA के लिए तीस जुलाई तक आपका तीस जून तक सॉरी तीस जून तक आपका डेट दिया गया है BCA के लिए। तो BCA के एडमिशन आप कर सकते हैं तीस जून तक, अभी चल रहा है। तो अगर आपको BCA करना है तो आप BCA के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं, देख सकते हैं। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपने BCA की डिटेल जाननी है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के आप देख लीजिएगा, मैंने पहले डाल दिया है। Thank you so much. Subscribe कर लीजिएगा और किसी भी तरह की इशू हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी। Thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।